महाराष्ट्र चुनाव नतीजे आने के बाद ऐसा लगा मानो शिवसेना शिंदे गुट ने जनता के बीच ऐसा मैसेज फैलाया कि हम असली शिवसेना, बाकी सब डुप्लीकेट। शिंदे गुट ऐसा निकला जैसे मोटर बाइक पर बैठे सुपर हीरो और उद्धव गुट पीछे लटकते वो दोस्त बन गए जो सिर्फ चिल्लाते हैं, अरे भाई धीरे चलाओ। तो शिंदे गुट ने खुद को ऐसा साबित किया जैसे किसी क्लास में टीचर का फेवरेट मॉनिटर। धनुष बाण का चुनावी चिन्ह शिंदे के लिए ऐसा था जैसे क्रिकेट में विराट कोहली को कप्तानी वापस मिल गई हो। वहीं उद्धव ठाकरे को चुनाव में बिना चिन्ह ऐसा लग रहा था मानो किसी को पिक्चर में सिर्फ साइड रोल दे दिया गया हो। भाजपा का सपोर्ट ऐसा रहा जैसे बैकग्राउंड में बाहुबली टू का इंट्रो म्यूजिक बज रहा हो। भाजपा का साथ शिंदे गुट के लिए विकास का रेड बुल बन गया। दोनों की जोड़ी ने विरोधियों को ऐसा घेरा कि वे सिर्फ पिलाने बनाने के लिए सोचते रह गए। शिंदे गुट का चुनावी प्रचार ऐसा था जैसे अमेजॉन का ग्रेट इंडियन फेस्टिवल, हर वर्ग को कुछ न कुछ खास ऑफर मिल गया। किसानों और मराठा मानुस को ऐसा लगा जैसे उनके लिए पॉलिटिकल फ्री डिलीवरी आ गई हो। मुंबई और ठाणे जैसे शहरों के वोटरों ने शिंदे को अपना लोकल हीरो मान लिया। उद्धव ठाकरे का चुनाव प्रचार ऐसा था जैसे कोई फुटबॉल का मैच को क्रिकेट बैट से खेलने की कोशिश कर रहा हो। उद्धव ने जनता को बाल ठाकरे के नाम पर भावुक करने की कोशिश की, लेकिन जनता ने इसे ओल्ड इज गोल्ड एड समझकर इग्नोर कर दिया। कांग्रेस और एनसीपी शरद गुट के साथ गठबंधन करना उद्धव के लिए ऐसा था जैसे किसी स्लो इंटरनेट पर एक साथ चार फिल्में डाउनलोड करने की कोशिश। जनता ने भी उद्धव गुट से पूछ लिया, भाई ये वही शिवसेना है ना जो बाला साहब की थी या कोई नया मॉडल? शिंदे ने धनुष बाण को हाईलाइट कर यह साबित कर दिया कि असली शिवसेना वही है। उद्धव गुट को सिर्फ पॉकेट एडिशन माना गया। भाजपा और शिंदे की जोड़ी ऐसी रही जैसे रोहित शर्मा और कोहली की पार्टनरशिप, परफेक्ट और प्रभावी। विपक्षी दलों को समझ ही नहीं आया कि शिंदे कब आकर सिक्स मारकर चले गए। हिंदुत्व का रथ और विकास के वादों के साथ शिंदे गुट की राजनीति डबल इंजन की ट्रेन की तरह चल रही है, तेज, पक्की और सही दिशा में। उद्धव गुट का अगला एजेंडा यही है कि वे अपने पुराने वोटर को वापस लाएं, लेकिन जनता का जवाब शायद यही होगा, सॉरी बाबू, ये नंबर किसी और का हो चुका है। अगर उद्धव ठाकरे अपनी पार्टी को अपडेट नहीं करेंगे तो उसकी राजनीति को महाराष्ट्र के इतिहास संग्रहालय में जगह मिल सकती है। 2024 में शिवसेना शिंदे गुट ने यह साबित कर दिया कि पॉलिटिक्स में इमोशन से ज्यादा एक्शन चलता है। उद्धव ठाकरे के पास अब सिर्फ यही ऑप्शन है कि वह राजनीति को रिसेट करे और अगली बार एक नया गेम प्लान बनाकर आए, वरना जनता कहने को मजबूर हो जाएगी, इन्हें वोट नहीं कपिल शर्मा शो में सीट देनी चाहिए। और हाँ भाई, वीडियो को लाइक कर देना ताकि मेरे यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाए और मैं आपको अच्छी वॉइस क्वालिटी में इंटरटेनमेंट कर सकूँ।